Welcome to the study hunts channel. दोस्तों, आप study Hunts के द्वारा अपनी एग्ज़ाम को और अच्छा कर सकते हैं। यहाँ पे आपको daily current affair मिलेंगे, डेली अपडेट्स मिलेंगे, आपके एग्ज़ाम के ओरिएंटेड यहाँ पे क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, टॉपिक्स मिलेंगे। यहाँ के नोटिस बोर्ड के थ्रू आप देख सकते हैं कि जैसे अभी हाल ही में पेट एग्जामिनेशन हुआ था, उसका रिजल्ट प्रेजेंट है, आप डायरेक्टली क्लिक करके देख सकते हैं। यूपी एनएचएम की बहुत बड़ी वैकेंसी अभी हाल ही में आई है, उसका भी यहाँ पे लिंक प्रेजेंट है। तो दोस्तों, इससे आपको हेल्प मिलेगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा इसके साथ कनेक्ट रहिए ताकि आपकी एग्ज़ाम्स को आप और बेहतर कर पाएँ। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं जो आज दिन भर की खास खबरें रही हैं, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं Current affair, उनके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। ये देखिए, टॉप ट्वेल्व मैंने क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं, तो उस पर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, गणतंत्र दिवस परेड अभी जो 2024 का हुआ है, उसमें संस्कृति मंत्रालय की झांकी को प्रथम पुरस्कार मिला है। एग्जाम के देखा जाए दृष्टिकोण से दोस्तों, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है आपसे। सेकंड क्वेश्चन है दोस्तों कि राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड की रिपोर्ट आई है, तो उसमें है भारत में 718 हिम तेंदुए मौजूद हैं। ये आपके जो काउंट है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्ड क्वेश्चन है दोस्तों, उतना तो इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन कभी-कभी पूछा जाता है पॉलिटिशियंस के बारे में, तो अजाली असोमनी कोमोरोस देश के चौथी बार राष्ट्रपति चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह कृषि और ग्रामीण विकास बैंकों और सहकारी समितियों के रजिस्ट्रार की कंप्यूटरीकृत परियोजनाओं का शुभारंभ किया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये परियोजना, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 31 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय जेब्रा दिवस मनाया जाता है। डेज जो पूछे जाते हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रिसेंट एग्जाम में अगर कोई होने वाले हैं तो उसमें ये चीज़ पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 72 अखिल भारतीय पुलिस हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन जम्मू कश्मीर में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय गैस कंपनी गेल ने यूएई देश के साथ 10 वर्षीय एलएनजी समझौता किया है। यह भी दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है इंटरनेशनल परिप्रेक्ष्य की दृष्टि से देखा जाए तो। बीसीसीआई के ने पूर्व क्रिकेटर रवि शास्त्री और फारूक इंजीनियर को colonel C K Naidu life time achievement award से सम्मानित किया गया है। तो जो अवार्ड्स आते हैं, जो अचीवमेंट्स अवार्ड जो दिए जाते हैं, उसमें किसको मिला है और किसने दिया है, ये दोनों ही बहुत कुछ पूछे जाते हैं। तो आप लोग ये अभी जो रिसेंट पेपर होने वाले हैं उनके लिए इसको आप अच्छे से याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्मची म्यूजिक अवार्ड 2024 में अभिनेता पवन कुमार को गोल्डन वॉइस ऑफ ईयर चुना गया है। नेक्स्ट है, इसरो ने हरिकोटा से एडवांस मौसम सैटेलाइट इनसैट थ्री डी एस को लॉन्च किया है।
ये भी दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सैटेलाइट किसने लॉन्च किया है? इसरो ने। कहाँ लॉन्च किया है? श्रीहरिकोटा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वरिष्ठ आईएएस अधिकारी शरद चौहान पुडुचेरी के नए मुख्य सचिव बने हैं। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अपॉइंटमेंट्स आते हैं एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप याद करिए। और लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संजीव जोशी ने एक समुंदर मेरे अंदर नामक किताब लिखी है। तो रिसेंट में बुक ये लिखी गई है, कोई एग्जाम आने वाला होगा तो क्वेश्चन ये डेफिनेटली बनता है यहाँ से एक। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं कल, तब तक आप ज़्यादा से ज़्यादा study Hunts के साथ कनेक्ट रहिए, अपने दोस्तों को Share करिए, और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ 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 चैनल को Subscribe करिए। जय हिंद, वंदे मातरम।